हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अंजलि गुप्ता और स्वागत करती हूँ आपका अपने परिवार स्टडी विद इंजीनियर सुहेल में। तो हम लोगों ने जो सीडीपी की सीरीज़ चला रखी है उसमें आज हम लोगों को टॉपिक पढ़ना है कोहलबर्ग का नैतिक विकास का सिद्धांत। ठीक है, तो इससे पहले हमने जितनी भी थ्योरीज़ को पढ़ा है आप उन सबको अच्छे से रिवाइज़ ज़रूर कीजिए बार बार और उनसे जुड़े प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी लगाते रहिए ताकि आपको जो है वो थ्योरी के कॉन्सेप्ट और ज़्यादा क्लियर हो जाएं और प्लस आपको जो है वो क्वेश्चंस करने का तरीका भी पता चल जाए। ठीक है, तो आज जो है वो हम शुरू करने वाले हैं कोहलबर्ग के नैतिक विकास का सिद्धांत, मोरल डेवलपमेंट ऑफ कोहलबर्ग। ठीक है, मोरल डेवलपमेंट थ्योरी। तो मोरल अंग्रेजी भाषा का शब्द है जो लैटिन वर्ड मोरोस से निकला है, जिसका अर्थ है तौर तरीका। ठीक है, तो मोरल क्या है? आ, जो कि जो हमारा तौर तरीका होता है, सही गलत में डिसीज़न लेना होता है या ये सही है ये नहीं सही है, ये सब क्या होता है, मोरल मोरल चीज़ें होती हैं। हमारा नैतिक व्यवहार होता है कि हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, ये सारी चीज़ें। ठीक है, तो वो मोरल में आती हैं। अब क्या नैतिकता में हम सही और गलत के बीच अंतर करते हैं? ठीक है, मोरालिटी का संबंध मेंटेलिटी से होता है। अब मोरालिटी का संबंध मेंटेलिटी से कैसे है? जैसे कि अगर हम किसी चीज़ के बारे में डिसीज़न लेंगे या सही गलत में फ़र्क करेंगे कि ये हमें करना है ये नहीं करना है, तो वो किसके थ्रू करेंगे? अपने बुद्धि के थ्रू करेंगे, है ना, मेंटल मेंटलिटी के थ्रू करेंगे। तो इसीलिए मोरालिटी का संबंध किससे है? मेंटलिटी से है। ठीक है, नेक्स्ट है पॉइंट, कोहलबर्ग एक अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थे। कहाँ के थे ये? अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थे जो अपने नैतिक विकास के सिद्धांत के लिए जाने जाते हैं। ठीक है, और ये इनका जो इनकी ये मोरल डेवलपमेंट थ्योरी है ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके CTET में, तो हर बार ही ये क्वेश्चन पूछा जाता है और UPTET में भी इसके स्टेजेस से क्वेश्चन आ जाते हैं कि कौन से स्टेज में कौन से ईयर के बच्चे हैं या ये स्टेज किसने दी है, ये स्टेजेस का नाम जो पूछ लेते हैं। ठीक है, तो ये किसने दिया है, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके बन जाते हैं। ठीक, तो अब हम देखते हैं अपना नेक्स्ट पॉइंट क्या है, कोहलबर्ग ने क्या किया। ठीक है, सेवेंटी सेवेंटी टू बॉयज़, मतलब ये जो है पहले जो लड़के हैं उनका ग्रुप बनाकर, बच्चों का ग्रुप बनाकर फिर एक स्टोरी सुनाते थे। ठीक है, फिर उनसे जो है प्रश्न पूछते थे जिससे उन्हें पता चले कि उनमें कितना नैतिक विकास हुआ है या किस स्तर के बच्चे, किस एज के बच्चे, किस एज ग्रुप के बच्चे कितना नैतिक जो है वो सोच रखते हैं, कितनी उनमें नैतिक सोचने की क्षमता है। ठीक है, नैतिकता है कितनी उनमें। तो बहत्तर बॉयज़ का ग्रुप बनाकर स्टोरी सुनाते थे और प्रश्न करते थे ताकि चिंतन कर सकें, बच्चे चिंतन कर सकें, ठीक है, और फिर सही और गलत के बारे में जो है वो बता सकें कि आ, उनका कितना नैतिक विकास इस समय हुआ है, ठीक है। इनकी थ्योरी का आधार चिल्ड्रंस रिस्पॉन्स था, ठीक। तो इनकी जो है इन्होंने क्या है कि स्टोरी दिया जिसे हम कहते हैं हेंज डायलेमा, हेंज दुविधा। इस स्टोरी को हम हेंज दुविधा के नाम से जान लेते हैं। एक छोटी सी स्टोरी है, देखते हैं इन्होंने क्या बोला है अपनी स्टोरी में। एक हेंज नाम का व्यक्ति होता है जो एक यूरोपीय व्यक्ति है, ठीक है, उसकी एक पत्नी होती है, तो उसे आ, कैंसर जैसी मतलब एक भ्रामक बीमारी हो गई होती है जिससे उसकी जान भी, उसके जान जाने का खतरा होता है। तो जहाँ उसका ट्रीटमेंट चल रहा होता है जिस डॉक्टर से, तो वो बोलते हैं कि जिसने ये दवा बनाई है, जिस भी फॉर्मुलिस्ट ने, मतलब आप उसके यहाँ जाकर इस दवा को ले आइए तो आपकी पत्नी जो है वो ठीक हो जाएगी। तो वो हेंज क्या करता है कि जाता है उस केमिस्ट के पास और उसे दवा मांगता है, ठीक है, लेकिन जो केमिस्ट होता है वो उस दवा के जितना प्राइस होता है उससे दस गुना ज़्यादा प्राइस मांग रहा होता है। तो फिर हेंज क्या करता है, उसके पास इतने पैसे नहीं है कि वो दस गुना ज़्यादा उस, उसको पैसे दे सके केमिस्ट को। तो वो क्या करता है हेंज, अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं या जितने भी रिश्तेदार हैं, अगर उनसे भी पैसे इकट्ठा करता है तो भी उसके पास सिर्फ आ, उस रेट के हाफ ही पैसे उसके पास इकट्ठे हो पाते हैं, उसके पास सिर्फ आधे ही पैसे इकट्ठे हो पाते हैं, ठीक है। तो आ, फिर वो केमिस्ट से जो है रिक्वेस्ट करता है कि आप मुझे अभी ये दवा दे दो वरना मेरी पत्नी जो है वो मर जाएगी, मैं आपको जो बचे हुए पैसे बाद में दे दूँगा। तो वो केमिस्ट कहता है कि मैं यहाँ दान देने के लिए नहीं बैठा हूँ, मैं यहाँ कमाने के लिए बैठा हूँ। तो आ, फिर जो है हेंज वहाँ से लौट जाता है। फिर हेंज सोचता है कि आ, ऐसे तो मेरी पत्नी जो है वो मर जाएगी, तो वो एक आ, रात में जाकर आ, चोरी कर लेता है उसकी दुकान से, केमिस्ट की दुकान से वो दवा जो है वो चोरी कर लेता है। तो अब आप ये बताइए कि हेंज ने सही किया या गलत किया, ये आपसे भी पूछ रही हूँ मैं कि उसने सही किया या गलत किया, प्लीज़ बताइएगा ज़रूर। तो अब यही क्वेश्चन उसने जो है जो ग्रुप बनाकर जिन बच्चों को सुना रहे थे ये स्टोरी, तो उनसे भी ये पूछा कि हेंज ने सही किया या गलत किया। अगर उसने चोरी नहीं की होती तो उसकी पत्नी जो है वो मर जाती, और अगर उसने चोरी कर ली है तो अब उसे पुलिस ले जाएगी, तो उसका क्या करना सही था और क्या करना नहीं सही था, ठीक है। तो अब बच्चे क्या है नैतिक चिंतन करेंगे इस बारे में। तो यही इनकी स्टोरी थी जिसके थ्रू ये बच्चों से नैतिक चिंतन करवाते थे और उनसे आंसर्स लेते थे, ठीक है। और उसके हिसाब से इन्होंने जो है स्टेजेस को वो तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया। उन स्टेजेस को अभी हम लोग पढ़ेंगे। उससे पहले देखते हैं कि इन्होंने जो तीन टर्म दिए वो कौन से हैं, ठीक है।
पहला टर्म है मोरल डायलेमा, जो है नैतिक दुविधा। नैतिक दुविधा मतलब कि आ, क्या करना सही है, क्या करना नहीं सही है। आ, हम लोग कभी-कभी दुविधा में होते हैं, ये काम करूँ या ये काम ना करूँ। आ, ये आ, जैसे पढ़ाई के लिए करते हैं तो हम ये काम करना चाहिए, इस किससे जॉब अच्छी मिलेगी, कौन सा एग्ज़ाम्स पे फोकस करना चाहिए। तो ये हमारी क्या है, नैतिक दुविधा हो, मतलब नैतिक नहीं लेकिन एक दुविधा होती है, ठीक है। और, और तो नैतिक दुविधा ये हमारा है, इसमें क्या होता है, सही गलत निर्धारित करने की दुविधा होती है। अब उसने जो हेंज ने चोरी की वो सही है या गलत, ये बच्चों में दुविधा थी कि हेंज ने सही किया या गलत किया, उसे चोरी करनी चाहिए थी या नहीं करनी चाहिए थी, ठीक है। ये उसकी क्या हो गई, नैतिक दुविधा हो गई। अब है सेकेंड टर्म नैतिक तर्कणा। नैतिक तर्कणा क्या होता है या मोरल रीजनिंग क्या होता है, सही गलत के निर्णय में शामिल चिंतन प्रक्रिया। जब हम सही गलत का कोई निर्णय लेते हैं तो उसमें हम अपने जो है थॉट प्रोसेस मतलब चलाते हैं कि आ, क्या आ, सही है क्या नहीं है, उसमें हम क्या करते हैं, चिंतन करते हैं अपने दिमाग में, तो उसी उसको हम क्या कहते हैं, नैतिक तर्कणा या मोरल रीजनिंग। फिर है हमारा थर्ड टर्म नैतिक कार्रवाई। नैतिक कार्रवाई क्या होता है, सही गलत, सही या गलत पर विचार करने के बाद चयनित नैतिक व्यवहार। अब ये क्या होता है, ये आपका लास्ट स्टेप हो गया, स्टेप थ्री, कि नैतिक कार्रवाई अब कर लेगा बच्चा कि आ, मतलब सही और गलत के विचार कर लिया कि हाँ क्या सही होगा क्या गलत होगा, और उस हिसाब से उसको चूज़ कर लेगा कि हाँ ये सही है या गलत है। तो ये लास्ट स्टेप था, ठीक है। तो कुछ बच्चों ने कहा हाँ उसे चोरी करनी चाहिए थी आ, आ, क्योंकि उसकी पत्नी फिर मर जाती अगर वो चोरी नहीं करता। और कुछ बच्चों ने कहा नहीं चोरी करना गलत बात है, आ, उसको पुलिस ले जाएगी और ये आ, कानून के ख़िलाफ़ है, चोरी नहीं करनी चाहिए। कुछ बच्चे कुछ बच्चों ने ये वाला आंसर दिया। तो इस इन्हीं आंसर्स के बेस में आ, बेस पे जो है कोहलबर्ग ने स्टेजेस में डिवाइड कर दिया बच्चों को, ठीक है। तो हम लोग वही देखेंगे कि आ, कौन सी स्टेजेस इन्होंने बताई। आप इसका स्क्रीनशॉट जो है वो ले लीजिए, फिर स्टेजेस के बारे में हम लोग बात करते हैं। ठीक है, तो अब हम लोग जो है इनकी स्टेजेस को देख लेते हैं कि, कि इन लोग इन्होंने कौन सी तीन स्टेजेस में डिवाइड किया है बच्चों के ग्रुप को। तो जो पहली स्टेज है वो है पूर्व परंपरागत स्तर, ठीक है। पूर्व परंपरागत स्तर को हम कहते हैं प्री कन्वेंशनल स्टेज। अब जो पूर्व परंपरागत स्तर है इसको मतलब अलग अलग नाम से भी जाना जाता है, पूर्व नैतिक, नैतिक और उत्तर नैतिक और प्राक रूढ़िगत, रूढ़िगत, उत्तर रूढ़िगत। तो आपको हिंदी में काफ़ी सारे नाम इसमें मिल जाएंगे, इसलिए आप बेहतर होगा कि इंग्लिश में इसके जो है स्टेज को याद रखें, ठीक है। तो जो पहली स्टेज है वो है पूर्व परंपरागत स्तर, प्री कन्वेंशनल स्टेज, जो कि है तीन या चार साल के जो बच्चे होते हैं उनसे ऊपर से लेकर दस तक, तीन चार साल से से लेकर दस वर्ष तक जो है वो पूर्व परंपरागत स्तर है, ठीक है। और जो ज़ीरो से चार वर्ष तक का, तीन या चार वर्ष तक का बच्चा होता है, उनमें जो नैतिकता शून्य होती है, उनमें कोई नैतिकता नहीं होती है, ठीक है। तो जो इससे पहले के बच्चे होते हैं उनमें क्या होता है, नैतिकता शून्य होती है। और इसमें पूर्व परंपरागत स्तर में क्या है, नैतिक तर्कणा हमारी कैसी होती है, दूसरे लोगों के मानकों के अनुसार होती है, दूसरे लोगों के मानकों के अनुसार होती है कि ये करना सही है, अगर लोगों ने सिखा दिया तो बच्चा फिर वैसे ही करेगा कि हाँ ये करना सही है, मतलब और दंड से, दंड के डर से वो काम करेगा, आज्ञा पालन के, आज्ञा पालन के नाम से वो काम करेगा कि ये नहीं करूँगा तो मेरी पिटाई होगी, तो इस वजह से वो काम करता है वो। तो यहाँ नैतिक तर्कणा क्या होती है, दूसरे लोगों के मानकों के अनुसार होती है, ठीक है। जो तीन स्टेजेस हैं ये हमारी, इनके भी दो दो जो है वो सब स्टेज दे रखी है, ठीक है। तो टोटल कितनी, ये छः स्टेजेस प्लस ये तीन स्टेज, ठीक है। तो जो तीन स्टेज, पहली स्टेज है इसकी जो फर्स्ट स्टेज है वो है दंड एवं आज्ञा पालन उन्मुक्ता। अब ये क्या है, सजा से बचने हेतु आज्ञा पालन की अवस्था। अब इसमें जो तीन से चार साल का बच्चा है, चार से चार पाँच साल का, वो क्या करता है कि आ, आ, दंड और आज्ञा पालन के दर, मतलब दंड के दर से जो है वो काम करता है कि अगर मैंने सामान फैलाया तो मुझे पिटाई होगी, मुझे सामान नहीं फैलाना चाहिए, और अगर कोई मान लीजिए उसके घर में कोई गेस्ट आए हैं तो मुझे पैर छूने हैं, नहीं तो बाद में मेरी पिटाई होगी अगर मैंने पैर नहीं छुए या नमस्ते नहीं किया या जो भी आ, हम लोग मतलब करते हैं, तो अगर ये नहीं किया तो मेरी जो है वो पिटाई होगी। तो उस डर से वो क्या करता है, वो काम करता है। तो ये इस स्टेज में बच्चे डर से काम करते हैं, दंड के डर से काम करते हैं, ठीक है। दंड एवं आज्ञा पालन उन्मुक्ता, ठीक है। फिर है सेकंड साधनात्मक सापेक्षता उन्मुक्ता। इसमें क्या होता है, जैसे को तैसा, मतलब कि इस एज के बच्चे आ, क्या करते हैं कि जैसे आ, अगर स्कूल में देखते हैं, अगर उसने उसका बैग नीचे गिरा दिया तो दूसरा वाला भी क्या करेगा कि दूसरे वाले का जो है वो बैग गिरा देगा। तो जैसा तू करेगा वैसा मैं करूँगा, तो इसमें ऐसा चलता है जैसे को तैसा। अगर उसने उसके आ, जो है वो पेंसिल तोड़ दी तो दूसरा वाला भी उसकी पेंसिल तोड़ देगा। तो ये इसमें चलता है जैसे को तैसा, मतलब जिसमें रिवर्स चीज़ें काम करती हैं, ठीक है ना, जैसे को तैसा, ठीक है। फिर से सेकंड हमारी स्टेज है वो है परंपरागत स्तर। इसमें क्या है, नैतिकता जो है वो आ, बच्चे में क्या होती है, समाज द्वारा निर्धारित हो जाती है कि समाज में क्या रूल चल रहे हैं, क्या जो नियम हमको पालन करने हैं, समाज ने क्या जो नियम निर्धारित कर रखे हैं हमें उन्हीं पे चलना है। तो बच्चे क्या करते हैं, उन्हीं पे चलते हैं कि हाँ चोरी करना गलत बात है, तो बच्चे फिर मतलब बोलेंगे कि नहीं, चोरी करना जो है वो गलत बात है, हमें चोरी नहीं करनी चाहिए, ठीक है। इस एज के बच्चे ये ये बोलेंगे। तो समाज नैतिकता सिखाता है, यहाँ पे क्या करता है, समाज हमें नैतिकता सिखाता है, ये करना है, ये नहीं करना है, यहाँ जाना है, यहाँ नहीं जाना है, ठीक है। तो परंपरागत इस स्तर में क्या होता है, कन्वेंशनल स्टेज में जो बच्चे होते हैं किस एज के होते हैं, दस से तेरह वर्ष के, और ये जो है वो नियम पालन के आ, नियम पालन बहुत अच्छे तरीके से करते हैं, ठीक है। फिर है हमारी पहली स्टेज, इसमें परंपरागत परस्पर एक रूप अभिमुखता। तो इसमें होता क्या है कि जो बच्चा होता है वो अच्छा लड़का और अच्छी लड़की जो है वो बनना चाहता है, क्योंकि आप देखते होंगे जो ग्यारह, बारह, तेरह साल के बच्चे होते हैं वो कंपटीशन मतलब बहुत करते हैं। उनको लगता है कि सबसे अच्छा मैं बनूं, मतलब वो लोगों की स्वीकृति चाहते हैं कि मुझे अच्छा लोग कहें, ठीक है, उनके बारे में बात करें, मुझे मेरी तारीफ़ करें। तो इस एज में बच्चे क्या होते हैं, अच्छा लड़का और अच्छी लड़की जो है वो बनना चाहते हैं, ठीक है। तो ये इस स्टेज का नाम भी हो जाता है गुड गर्ल, गुड गर्ल और गुड बॉय, इस स्टेज को बोलते हैं, ठीक है। फिर सेकेंड जो हमारी आती है वो कानून एवं व्यवस्था उन्मुखता, लॉ एंड ऑर्डर ओरिएंटेशन, ठीक है। इसमें क्या होता है, बच्चे जो है वो कानून व्यवस्था बनाए रखने में बहुत ज़्यादा बिलीव करते हैं। मतलब कि जो कानून बना दिए जा गए हैं वो एकदम रिजिड हैं, फिर उनमें जो है कोई भी फ्लेक्सिबिलिटी हम नहीं कर सकते हैं, कानून के आगे हम नहीं जा सकते हैं, जो कानून बता दिया गया बस वही सही है, ठीक है। तो बच्चे क्या है कानून के दायरे में आ, काम करते हैं, जो नियम बता दिए गए उन्हें तो वो नियम का जो है वो पालन करेंगे। जैसे कि अगर उन्हें बता दिया गया कि रेड लाइट पे होने पर हम लोग जो है वो आगे नहीं बढ़ सकते हैं, तो बच्चे फिर वो क्या है फिर वो अगर आपने ऐसा कर दिया कि आप रेड लाइट होने पर आगे बढ़ गए हैं तो फिर वो बोलेंगे कि ये गलत है, कानून के खिलाफ है। तो कानून एवं व्यवस्था जो इसमें बनाए रखने के पर ज़्यादा फोकस होता है, ठीक है। तो रेड लाइट होने पर क्या है, रुकना होता है, ये जो है इस एज के बच्चे ऐसा करते हैं, ठीक है। फिर है हमारे थर्ड स्टेज जो है उत्तर परंपरागत स्तर। उत्तर परंपरागत स्तर में क्या होता है, ये <clears throat> जो समाज ने निर्धारित कर दिया हमारे लिए या रूल्स और लॉज, तो ये उनके उनसे ऊपर उठकर सोचते हैं कि नियम जो बनाए गए हैं वो हमारे लिए हैं, हम नियम के लिए नहीं बने। मतलब आ, उत्तर परंपरागत स्तर में क्या होता है, जो उनकी सोच है वो विकसित हो जाती है बच्चों की, और वो फ़र्क कर पाते हैं कि हमें कब नैतिकता को फॉलो करना है और कब नहीं करना है, ठीक है, कब रूल्स को ब्रेक कर देने हैं। तो किस इसके इस इस स्टेज के बच्चे क्या होते हैं, तेरह से सोलह वर्ष के होते हैं पोस्ट कन्वेंशनल स्टेज के।
इनमें पहली क्या स्टेज होती है? सामाजिक अनुबंध और व्यक्तिगत अधिकार व्यवस्था, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि आपको सोशल जो है वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट के माध्यम से जो है बच्चे जो ये एज होती है, इसमें क्या होता है कि रेड लाइट होते हुए जान पहले बचाना। अगर बच्चे ने देख लिया कि आ, कोई अगर जो है रेड लाइट के आगे जिसकी जान बचाना ज़रूरी है, जिसको मदद की ज़रूरत है, तो बच्चे क्या है करेगा वो कि रेड लाइट को तोड़ के नियम को और पहले वो जान बचाएगा। तो ये ये इस स्टेज में आता है। और इस स्टेज में बच्चे क्या करेंगे कि नहीं ये ये गलत है, मैं आगे नहीं जाऊंगा, तो वो नहीं जाएगा, ठीक है। इसमें क्या है, सामाजिक अनुबंध और अनुबंध अनुबंध और व्यक्तिगत अधिकार व्यवस्था, ठीक है। फिर है सेकेंड स्टेज हमारी सार्वभौमिक नैतिक अवस्था। सार्वभौमिक नैतिक अवस्था में क्या होता है, दूसरे के फ़ायदे के लिए अपनी जान पर खेल जाना, ठीक है, दूसरों के फ़ायदे के लिए अपनी जान को जोखिम में डालना, ये होती है हमारी सार्वभौमिक नैतिक अवस्था, ठीक है। इसमें क्या होता है कि इन जो उत्तर परंपरागत स्टेज होती है उसमें जो बच्चा होता है वो नैतिकता से ऊपर हट के सोचता है कि क्या सही है क्या नहीं सही है। तो इसमें जो फ्रीडम फाइटर आपके होते हैं वो फिर ये नैतिकता और ये सब समाज के रूल फॉलो नहीं करते हैं, तो वो दूसरों के लिए अपनी जान पे भी खेल जाते हैं, है ना। तो ये क्या है, सार्वभौमिक नैतिक अवस्था होती है हमारी, ठीक है। जैसे कि भगत सिंह थे, ठीक है, शहीद भगत सिंह, तो ये उनका एग्जाम्पल हम ले सकते हैं यहाँ पर। तो जो तीन स्टेजेस है इस तरह से कोहलबर्ग ने जो है वो डिवाइड कर रखा है। अब हम देख लेते हैं कि कोहलबर्ग की जो स्टेजेस इन्होंने जो थ्योरी दी है इसमें कुछ कमियां भी निकली हैं, ठीक है। तो कमियों को देख लेते हैं कि कमी क्या थी इनमें। कमी थी कि जेंडर बायस थी, इन्होंने सिर्फ बॉयज़ की बात की, बॉयज़ के ग्रुप को आ, मतलब रखा, इन्होंने गर्ल्स की बात नहीं की थी, तो ये जेंडर बायसनेस में आता है, ठीक है। जेंडर बायस क्या होता है, अगर आप आ, आ, मतलब किसी आ, एक जेंडर को दूसरे के ऊपर रखते हैं, मतलब उसको ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं, तो ये हमारा जेंडर बायसनेस होता है, ठीक है। फिर आलोचना किसने की, कैरोल गिलिगन ने इनकी आलोचना की, इनकी थ्योरी की। उन्होंने कहा कि सांस्कृतिक विभिन्नताओं को महत्व नहीं दिया गया, कोहलबर्ग की थ्योरी में जो है सांस्कृतिक विभिन्नताओं को महत्व नहीं दिया गया। तो यहाँ से आपकी कोहलबर्ग की थ्योरी जो है वो फिनिश होती है। और आगे जो है हम लोग अपना नेक्स्ट टॉपिक जो है वो पढ़ने वाले हैं। और आज के लिए फिर इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।